हाल ही में priyanka chopra ने अपने एक बयान में कहा था कि एक समय था जब उन्हें इंडस्ट्री में परेशान किया जाता था, उन्हें अलग कर दिया गया था, इसलिए वो Bollywood छोड़कर हॉलीवुड में शिफ्ट हो गई। ये बयान काफी वायरल हुआ, कई स्टार्स ने priyanka को सपोर्ट किया, लोगों ने फिर Bollywood पर निशाना साधा। लेकिन इन सब के बीच गौर करने वाली बात है priyanka chopra का बड़ा दिल। वेल, इतना धमाकेदार controversial statement Bollywood के खिलाफ देकर सभी यही सोच रहे थे कि अब Bollywood industry priyanka से डिस्टेंस मेंटेन करेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। priyanka मुंबई में आई अपने परिवार के साथ, अंबानी परिवार की पार्टी में आई, नामी गिरामी सितारों के साथ टाइम स्पेंड किया, सितारों के साथ डांस किया और सबसे खास बात उन्होंने करण जौहर को गले लगाया। खास इसलिए क्योंकि ये विजुअल हो गया वायरल। याद हो तो जब priyanka ने Bollywood पर निशाना साधा था तब कंगना ने अपने सोशल मीडिया के जरिए करण जौहर पर निशाना साधा था। लेकिन नोट करने वाली बात, priyanka का बड़ा दिल है। जिस तरह से वो सबसे मिली, इसे पता चलता है कि वो अच्छे दिल की हैं। पुरानी बातों को भुलाकर दिल में इश्क मोहब्बत लेकर बता दिया दुनिया को ऑल इज वेल। और जब मुंबई में हुए citadel के प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया ने उनसे पूछा कि उन्होंने अपनी आप बीती इतने सालों बाद क्यों सुनाई, सुनिए उनका जवाब।
Um, I think that first of all, um, I'm, when I was on the podcast, um, I was asked about the journey of my life. And I spoke about, you know, when I was young, when I was 10, when I was 15, when I was 22, when I was 30, 40, whatever. Um, so I was talking about the truth of my journey. And I think now I was confident enough to talk about that phase of my life. I think now where I am, I was okay enough to kind of, um, articulate what I felt. I think I had a very tumultuous relationship with what occurred, but I forgave, I moved on a long time ago, and then I made my peace with it. And, um, I think that's why it was easy for me to talk about it in an open manner, um, you know, in a safe space.
Well, तो सुना आपने priyanka का एक्सप्लेनेशन। priyanka के स्मार्ट और स्वीट नेचर पर आपके क्या रिएक्शंस है, पोस्ट करिए अपने कमेंट्स और देखते रहिए Bollywood Now.